लो इंडिया भारत हिंदोस्तान मैं सेट मुटे दिन आप लोगों के सामने पहले की तरह किसे एक बदा आज आप लोगों के सामने आने का मेरा एक और मकसद है क्योंकि हमारा यूनिट्स की स्ट्रिंग टेकनोलजी इंग जो कंपनी है जिसका बहुत ही बहतरीन पर्फॉर्मस यूस का इस प्रॉडक्त के बाद हम लोग एक और प्रॉडक्त के दुनिया के समने लेकर आये हैं यह अगरी कल्टरल और मरीवी जमीन या फिर जो जमीन फर करते हैं थोड़ी बहुत मैं सेयद मुहिन दीन आप लोगों का यार दोस्ट जैसे कि स्टिंग टेक्नोलोजी का प्रोड़क मैं आप लोगे समने दो साल से रिप्रेजन करता आ रहा हूं हमारे इंडिया के बिहाफ में भारत या फिर हिंदुसान के बिहाफ में तो इसी तरह म भी सफलता पूर्वक बनने में आप हमरी पूरी-पूरी मदद करेंगी तो चलिए मैं दिल्वालों के दिली से सेयद मुहिन दीन स्पीकर और लेडर के तौर पर काम कर रहा हूं SWC में भारत के लिए दो वो और मुझे तीन साल होने को आ रहे हैं अभी तो आज का इवेंट जो यू-टेरा प्रोजेक्ट जिसके बारे मैंने अभी भी बात करी फर्टिलाइजर के बारे में जिसको हम अभी सपोर्ट कर रहें यू-सकाई के बात तो चलिए यू-टेरा क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं ये यू-टेरा क्यों इसको नाम रखा गया ह तो यूटेरा क्या है तो ये कैसे फाइदे मन्द है उसके बारे में थोड़ा सा जांकर यासिल कर लेते हैं ऐसे उत्पाद पेश करता है जो बूमी की कमी की समस्या का सलूशन कर सकते हैं जैसे के मैंने का के फर्टिलाइजर है मरीवी जमीन या फिर बंज़र जमीनों को फिर से उसमें एक हर्याली लाने के लिए और बहुत ही अच्छा एक ऑप्सिजन लेवल को भी बढ़ाता है यह सारी चीज़े मुझसा है तो 2021 के लिए फर्टिलाइजर मार्केट का जो आकार है जो मार्केट का जो साइस है वो जो है 200 billion dollar का है fertilizer की जो वैश्विक मांग है मतलब कहने का मतलब जो world demand है पुरी दुनिया में जो demand है वो khaडीक शेत्र में जो उत्पादन गृद्धी को प्रिरीद करती है कहने का मतलब है khaडीक शेत्र जो है जैसे कि आप desert area मान लिजे जैसे कहा हमारे middle east area वागेरा में तो ये कुछ Asia पूरी वोल्ड का एक जो छोटा सा ग्राफिक है उसको चहां पर चार्ट के जरी भी हमने दिखाए कि किस जगा पर कितनी जादा इसकी requirement है आफ्रिका में 7% इसकी requirement है नौर्थ अमेरिका में 15% इसकी requirement है तो फर्टिलाइजर का बाजर का साइस क्या है उसके बारे में थोड़ा से जानकरी असिल कर लेते हैं यह पुरू अनुमानों के अनुसार यह और्गैनिक फर्टिलाइजर जिसे के प्लांट्स पशू और खनीज आधारित की मात्रा में वृद्धी होगी इसके जो है बड़ोती होगी बिसकली कहने का मतलब यह है दुनिया ऐसे उत्पादों की और बढ़ रही है जो अधिक सुरक्षित यह स्वास्तवर्दक और सभी आवश्यक माइक्रो ऑर्गैनिजम से भरपूर है हमारा फर्टिलाइजर जो है यहां पर जितने भी मैंने अभी डीटेल जैसे के बता है कि यह है सुरक्षित सेफ है और स्वास्तवर्दक यह हल्दी है हाजार्ड़ नहीं है विल्कुली लो हाजार्ड़ है और बाकी जितने भी जो आशेक माइक्रो ऑर्गैनिजम की ज़रूत है वो चीज़ों से भी परपूर है तो यूटेरा बायो हीमस क्या है उसके बारे में थोड़ा चा जानकारी हासल कर लेते हैं यह एक नैचरल ऑर्गैनिक सॉयल अमेंडमेंट है जो विशेश प्रकार के केंचुओं द्वारा सावधानी पूर्वक यह चैनिक जैविक कच्रे को प्रोसेस करके प्राप्त किया जाता है यह एक स्पेशल कींचिओं के प्रजादी को पालके उससे जो कच्रा बनता है वो सारी चीज़ों को फिल्टर वगरा करने के बाद उससे जो चीज बनती है जो बयो हिलमस बनता है उसको इस्तिमाल किया जाता है इसमें प्लाइंट्स की वृद्धी और विकास के लिए आवश है खनी जिए एंजाइन एंजाइन विटामिन साथ ही माइक्रो और माइक्रो लेमेंटेस की एक पूरी श्रुंखला शामिल है इस बाइयो हिमस में कि जिते मी मैं आपको नाम ले रहा हूँ यह बहुत ज़्यादा साइन्टिफिकली एक टर्मिनोलेजिस है आपको धोड़ा सा आराम से यह फिर दो बर वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या क्या चीज़े मिली हुए वो भी जान ले रहे हैं एन्वाइन्मेंटली फ्रेंडली पसल की गारेंटी देता है और बेनिफिशल माइक्रो आर्गेनिजम और एंजाइम को नैचुरल एक्टिविटी को उतीजित करता है प्लांट्स की इम्मिनिटी को मजबूत करता है और डीग्रेडेड भूमी की फर्टिलिटी को बहाल करता है किसी भी कॉंसंट्रेशन और किसी भी सॉइल पर पूरी तरह से आनि रही था है और हंड़ेड परसेंट ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है यूटेरा सॉइल एलिक्सिर क्या है इसके बार में भी जान लाते हैं यू लिक्विट फर्म का फर्टिलाइजर है तो उसके बार में और थोड़ा सा टीरिल में जान लेते हैं यह एक बैयो लॉजिकली अक्टिव प्लैंड फूड है जिसमें यूमिक ऐसेट फल्विक ऐसेट और यूमिक के यह गुलंशील लवन्ड और साथ ही यह एग्रोनॉमिकल वैलियोबल माइक्रो ऑर्गनिजम्स की पूरी श्रुंकला उनकी उच्छ कॉंसेंट्रेशन के साथ होती है कहने का मतला इसमें जितने में मैं अभी टर्मिनॉलिजी जो अब बात करी है वो सारी चीजों को प्रोसेस करने के बाद यह एक लिटर सॉइल एलिक्सिर बनता है यूटरो एलिक्सिर कैसे बनाया जाता है उसमें क्या-kया हमारे रॉम मेटीरियल की डाले जाते हैं उसके बारे में थोड़ा सा डीरिल में जाना लता है यूटरो सॉइल एलिक्सिर के लिए बिनिफिशल यह गेरफुली सेलेक्टट यह एरोबिक और अअरोबिक ततवाँ का उपयोग करके बनाया गया है जिसके लिकास के लिए और तरस nutrition formula अपलाई किया जाता है उसमें कुछ जो raw material से वो यहां दिखाए गया है मैं आपको बताता हैं कच्छे माल हैं जो कच्छे माल इसमें डाले जाते हैं वो जो है यह ब्राउन कोल और मॉलसेस शहग और बयो हिमस थोड़ा सा मिक्स किया जाता है उसके बाद यह अतिरित और गैनिक elementous चीज़ें इसमें डाली जाती हैं तो uterus elixir प्राप्त करने के लिए कितने stages होते हैं उसके क्या के stages से इसको गुजरना पड़ता है एक little soil elixir बनने के लिए पीट कोल की आपूरती और humic acid का extraction और composition का optimization, acidity level का correction, bacterial inoculant का introduction और final जो state होता है soil elixir में यह processing और यह soil elixir को इस्तेमाल करने से हमें क्या क्या चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे के फल, fruit, सबजी, पूल वगरा यह सारी चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं उसके बार में हम थोड़ा सा जानकर यहासिल कर लेते हैं प्रिशी उत्पादों की उत्पादक्ता एवं quality में वृद्धी होती है और plants की वृद्धी और विकास को तेज करता है soil की fertility को restore और बनाए रखता है मिट्टी के pH को control और सामान्य करता है plants को बीमारियों और pest से बचाता है pest मतलब कीडे मकोडे जो होते हैं उनसे बचाता है तो utera उत्पादों के लाब क्या क्या है utera को इस्तमाल करने से उसके फाइदे क्या क्या है वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं कच्चे माल के रूप में केवल natural ingredients का उपयोग कर सकते हैं natural ingredients के तोर पर हम इसको इस्तमाल कर सकते हैं और humic acid के सभी लावणों और agronomically valuable microorganisms की एक पूरी श्रुंखला की इसमें उपस्थिती मौजूद है और तीसरा फाइदा इसमें क्या-क्या है उसे यूज़ करने से organic compounds की संतुलित सामागरी और उसके बाद उत्पाद non-hazardos कहने का मतलब बहुती low hazard कई बार क्या होता है बहुती ज़्यादा जहरी ले बहुती ज़्यादा harmful होते हैं बहुती ज़्यादा घातक होते हैं तो उनके मुकाबले में बहुती कम एकदम बहुती कम low level पहरी पदा औरतों की study में आता है इन fertilizers का कोई analog नहीं है क्यूंकि इन्हें बनाने के लिए क्या के चीज़ें समल की जाती है वो उसके बारे में थोड़ा से जान लेते हैं जैसे कि केंचुएं की एक अलग प्रजाती को पाला गया था इसको जब इसको first time इसको बनाया गया था तो ऐसे सारी चीज़ें इसमें डाली गई थी या फिर बनाया गया था उस तरीके से और तरस nutritional formula विकासित किया गया है इसके अंदर और साथिससा ग्रह के मतलब कहने के मतलब है overall हमारी जो जमीन है वहां से एक हिसाब से देखो था आप पूरी अर्थ के जो प्लानेट है वहां से आप बोसकते हों ग्रह के पांच महादवीपों के 105 ecologically clean शेत्रों से हमारे पूरी जो प्लानेट है जमीन का वहां से 105 अलग-अलग यह एकोलोजिकल क्लीन शेत्रमा वैसी जगाओं से बेलोरूस है पर्टिकिलर वहां से बेलोरूस को वितरित उपजाओ किया था इसका मतलब वहां लेकर आया था 105 अलग-अलग जगाओं से वह भी इकोलोजिकली क्लीन जगाओं से और उसके बाद अच्छोती भूमी से एक सॉयल बैंक एकत्र किया गया है कहने का मतलब है अच्छोती भूमी जो होती है इसको वर्जिन सॉयल आप कह सकते हैं यह रिवर बैंक्स में जादातर मिलते हैं आ जगा थे वहां की मिट्टी को इसमें लाके एक जगा करके इसको टेस्टिंग के लिए पहले बनाया गया था तो सर्टिफिकेशन कहां कौन से उनिवर्सिटी से फिर किस किस चीज के लिए मिली है वह भी जान लेते हैं यह पास मतलब टेस्ट सारह होने के बाद जो का यह सर्टिफिकेट का नंबर है यह सारे ऐसे नहीं यह बहुत ही ज़ादा इन डेप्ट जाके टेस्ट करके उसके बाद ही इसको सर्टिफिक किया गया है कि मार्केट में ला सकते हैं और यह बेचने की काभिल है क्वालिटी रिपोर्ट इनके द्वारा प्रदान की गए ह इसकी जो कॉलिटी है वो किया सही में घर और बड़े-बड़े घ्षेत्रों में खेती बाड़ी क्लेह सायने नहीं किया जा सकता है यह सारी चीजों को मतरह रखते हुए इसमें कॉलिटी को सर्टिफे किया गया है वह कॉंशे क Qualities है किसे बार में जान लएत है RUE Institute of Soil Science and Agrochemistry और उसके बाद State Scientific Institution जो की बेलरूस में मौझूद है बेलरूस की National Academy of Science का Institute of Environmental Management वहाँ से भी इसको Certified किया गया है मतलब Quality के मामले में और बेलरूस की Chamber of Commerce and Industry यहां से भी इसको Certified Quality को Certified किया गया है यूटेरा उत्पाद अभी इसकी Demand क्या गया है वह भी जान लेते हैं यूटेरा का जो उत्पाद है बहुत ज़्यादा मांग में मतलब Demand में है केत पर अपनी परसनल जरूरतों के लिए स्वास्त और स्वादिस्ट सब्जीयां फल और जामुंद उगाए जाने के लिए भी इसको इसको इस्तमाल किया जा रहा है और नीजी खिती में एक छोटा सालज है फिर आफ घर के चसना के पर एक चोटी ऑपर वेए छोटी सी जो खैती बाडी उगरे करते हैं उसके लिए भी आप इसको इसको इस्तमाल किया जा सकते है ye chemical additives और इंप्यूरिटी के बिना प्राक्रूतिक उद्पाद उगाए और बेच हैं कहने का मतलब है यह जो है केमिकल एडिटिव हैं यह बिल्कुल ही नहीं है और इंप्यूरिटी के साथ जो कई सारे फर्टिलैसर्स जो मार्केट में बिखते हैं अच्छे कॉलिटी के नाम पर उसके घर ग्रीन हाउज और कंजर्वेटिव में सुन्दर फूलों वाले प्लैंट के सेलेक्शन में समलगन रह सकते हैं अब इसको इसको इस्तमाल कर गए और मार्केटिंग हमारी स्ट्राटेजी क्या क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जान लाते हैं बाजार में प्रैंड और प सुरक्षा में बहुत ही जािय ज्यान का मतलब है इसको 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 बढ़न करें चुछ में परियावरन या फिर वातावरन के ऐसा तो इसको भी कुछ भी धका नहीं पहुंचगा इसको इस्तमाल करने से यूटेरा ब्रैंड पर जोर हम क्या दे रहे हैं जैसे कि अफोरडबल कीमत है इसकी कीमत जो है बहुत ही अफोरडबल है और उत्पाद जो है भी तो खुश्बुदार होगी और बहुती टेस्फफल होगी उसके बाएग उनिक composition यह जो composition हमने इससे कीमत है यह दुनिया की किसी भी fertilizer में इस तरीके की composition नहीं इस्तमाल किया गया है quality assurance भी जो है quality अगर आप लेंगे तो आपको किसी भी तरीके की complaint का मौगा ने मिलेगा आप quality पूरी assurance के साथ हम दे रहे हैं और इसके बाद ट्रभादी उपयोग और फसल उत्पादन के लिए ये सिफारिश हैं अगर आप चाहो तो आप इस्तेमाल करके आप उसको खाने पीने में इस्तेमाल करने के बाद आप चाहो तो दूसरों का अपने जो आपको फसल दिखा रही है और इसके बाद यहां पे जो भरे वाइपत्ते आपको दिख रहे हैं यहां पे यह भी क्या है यह जो है यह बिल्कुली यूटरा सॉइल इलिक्सिर और नैचरल बायो हीमस को इसको बनाया गया है और यहां पे किसी भी तरीके की आपको को इसमाल करने से और आपके उत्पाद काफी स्वाधिस्ट हो जाएंगे आपके प्लांट्स अधिक सुगंदित हो जाएंगे और सौइल की फर्टिलीटी कई वर्षों तक बनी रहेगी देखिए इतने सारे फाइदे हैं एक फर्टिलाजर इस्तमाल करने से फुश्बोदा होंगे मज़ेदार होंगे और साती साथ आपकी जमीन की जो फर्टिलीटी होगी वो कई सालों तक बरकरार रहेगी यूटेरा मिडल इस्ट एग्रो इंडुस्ट्रीज की स्ताफना अभी हम लोग अल्रेडी कर चुके हैं बयो हुमस और यूटेरा सॉयल इलिक्सिर का उत्पादन करने के लिए यूटेरा मिडल इस्ट एग्रो इंडुस्ट्रीज बनाई गई है फिलहाल एक बायो फ्री येर ग्रीन हाउस कॉंप्लेक्स बनाया जा रहा है सस्टेनेबल बायो स्पेर क्लस्टर जिसमें शामिल है मुख्य भावन प्लांट और ग्रीन हाउस क्ल यूटरा मिडल इस एग्रो इंडुस्ट्री जो है यहां पर इतनी सारी चीज़ें इसलिए बनाया जाना है अगर कोई वहां पर विजिट करने के लिए आए कोई गेस्ट आए कोई डेलिकेट आए तो उनको वह चीज टच अन फील का मौका मिले इसलिए सारी चीज़ें वह आपर बनाई जा रही कि से प्रवतिश गटरए यह निर्मांड एक कहने का मतलब यह निरमां मतलब ही रास और अकैमा एककनामिक जोन में पनाया जा रहा है सही एक तो अरब अमिरत में नामिक यह जो राकेश जो है यह रास अल-कैमा एकनोमिक जोन यह जो है यह UAE में मौझूद है United Arab Emirates में यह जो है राकेश जो है सबसे बड़े एकनोमिक जोन में से एक है जो जितने भी एकनोमिक जोन हैं उन में से एक है यहाँ पे 770 से भी ज़ादा leading manufacturing company हैं, 100 से भी ज़ादा देश मुल्क इसमें involved हैं और 50 से भी ज़ादा industries यहाँ पे मौज़ूद हैं, मतलब industries अलग-अलग किसम की चीज़ें बनाने बाले यूटेरा उत्पाद यह स्टान के लाव क्या-क्या हैं, इसके हमें इस्तेमाल करने से इसके stage की advantages क्या हैं, यह यूटेरा प्रोजेक्ट के जो stage है, उसकी फायदे क्या-क्या हैं, प्रोजेक्ट को यह apply करते समय, लागत प्रभावी solution का उप्योग करने का आफसर में आपको मि लेगा और उसके बाद यह comfortable taxation में भी मदद होगा, और उसके बाद प्रोजेस्टिक हब से निकटता, यह सारी चीज़ें जो है, यह प्रोजेक्ट में बहुत ज़ादा एक हिसाब से, क्या कैसे आप, बहुत ज़ादा facility वाली चीज़ें इसमें मौजूद है, क्याने का मतलब है, कई पर क्या होता है, कि manufacturing आप unit बना लेते हो, और manufacture भी start कर लेते हो, marketing बगरा सब कर लेते हो, लेकिन logistics की जो है, यह सबसे बड़ी problem आती है, हर industry को और हर company को, तो इसलिए यह सारी चीज़ों को भी मद्दे नज़र रखते हैं, हम लोगों ने, रासल खायमा, economic zone में इसको, वहाँ पर plant हम लोग बनाने का हम लोगों नहीं सोचा है, क्या हो गया है, अच्छा, और जो next जो slide है, यह जो है, हमार कितने stages हैं, यह जो उसके बार में जान लेते हैं, निर्माट के जो हैं, तीन stages हैं, stage number one, एक में क्या-क्या होगा, वो जो है, preparatory कार्य करना, और उसके बा यह auxiliary buildings और एक laboratory का निर्माट करना, यह पहले stage में होगा, और दूसरे stages में क्या होगा, access सडकों का संगटन, जैसे के मैंने बता है कि logistics में जो problems आती हैं, वो main roadway का stick से ना होना, तो इसलिए इसका roadways का बहुत ज़ादा ज़रूरी है, तो access सडकों का संगटन और कर्मचारियों के लिए domitory का निर्माट, उसके बाद मुख्य building का design और निर्माट होगा, दूसरे stage म क्या होगा, एक indoor greenhouse का design और निर्माट, उनके effectiveness प्रदश्चित करने के लिए एक खुली हवा वालिक शेतर का आवंटन, जैसे कि मैंने बता है कि जब वहाँ पे clients वगर आएंगे, customers आएंगे, तो उनको जो है, touch and feel का मौका देना भी ज़रूर है, इसलिए वहाँ पे greenhouse बनाया जाएगा और उसके बाद साथी साथ, presentation जो है, वह भी बहुत ही अच्छे तरीके से हो और वह खुले हवा में बनाया जाएगा, तीसरे stage में, project के मूल सिदान्त हमारे क्या क्या है, जो main goals क्या क्या है, mission क्या क्या है, उसके बारे में जान लेते हैं, हर stage में natural ingredient का उप्योग कर प्राइग्यानिक ज्यान के आधार पर practical approach का अनुप्रयोग, qterra project के बारे में उनियादी, यह information क्या क्या है, वो भी जो हमारा जानना दुरूए कि यह project कैसे बनेगा, इसको क्या क्या चीज़ें ज़रूद है, और यह project किस तरीके इस काम करेगा, किस तरीके इस फाइदे मन होगा, कब launch होगा, कब production होगा, यह बहुत सारे सवाल होते हैं, हमेशा एक project को लेकर, तो उसी project का हमारा एक कुछ basic जो चीज़े हैं, वो मैं आपको बता दे तो हमें क्या के चीज़ों की जरूद पढ़ेगी, अभी हमें जो है, धन जुटाने की 20 million dollar धन जुटाने की जरू करने का 2025 है, और इसके बाद 3-5 साल के अंदर निवेश की यह payback period होगी, अगर आपने एक certain amount इसमें निवेश किया, इसमें योगदान दिया, अपना सहयोग दिया, तो जो आपको capital जो amount होगा, वो आपको return आने के लिए 3-5 सल तक का time लगेगा, और जो आपको profit उसमें निव करने के बाद उसका आपको profit क्या percentage से क्या percentage मिल सकता है, वो जो है 17.5 प्रतिशत से लेकर ये 46.8 प्रतिशत तक आपको इसमें मुनाफ़ा मिल सकता है, जैसे कि यहाँ पर दिखाया है कि निवेश कों के लिए ये potential वार्षिक return, ये लिए, 2024-25 में क्या हो सकता है, निवेश को 2025 में जो है, वो आपका return on investment मिलना start आपको हो जाएगा, निवेश का अफसर कि इसमें क्या-क्या है, आपको वो क्या-क्या मौका मिले है, अभी आप लोगों के सामने उसके बारे हम बात कर लेते हैं, आप utero उत्पादों के उत्पादन में निवेश कर सकते हैं, और company के net profit का 55 प्रतिश्यत तक मौनाफ़ा आप प्राप कर सकते हैं, निवेश को के दोवारा round की शर्तों के अनुसार, यह थोड़ा जानना ज़रूरी, terms and conditions हैं, यहाँ पे terms and conditions भी है, कि first round में क्या-क्या terms and conditions होंगे, second में क्या होंगे, और third में TNCs क्या-क्या होंगे, यह जानना आए, जो है कि 29 परवरी 2024 तक चलेगा, अभी for example, अगर आपने यहाँ पे 5000 डॉलर अगर आपने निवेश के हैं, हमारी हिंदु सनी एक लग रप है, आप मान के चल सकते हैं, तो आपको मिलेगा 28 प्रतिश्यत तक का मुनाफ़ा आपको मिलेगा, और इसमें SWC और यूज का तो रिका भी जो है, वो टोटल मिला के 72 प्रतिश्यत उनको जाएगा, और अगर मैं डॉलर के हिसाब से बात कर लो, तो आपको कम से कम 218 डॉलर तक का आपका मुनाफ़ा आएगा, निवेश का जो है, एक्सपेक्टेड नेट प्रॉफिट, ये जो है, नेट प्रॉफिट, 218 डॉलर तक आपको आ सकता है वार्षिक, और ये जो है, उसके बाद निवेश का, एक्सपेक्टेड वार्षिक रिटन जो है, परसेंटेज में अगर मैं बात करूं, तो 21.8 प्रतिशत तक आपको इसका मुनाफ़ा मिल जाएगा, निवेश की शर्ते क्या क्या है, कंडिश कर सकते हो, या फिर 10 मैने का इंस्टॉल्मेंट लेकर भी आप इसमें निवेश कर सकते हो, निवेश के लिए 0.1% प्रतिवर्ष के आपको फिक्स्ट रेट भी दिया जाएगा, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा साइग मैं आपने पसल पॉइंट भी बताना चाहता हूँ, य इसी के लिए एक इंट्रेस्ट के बात हो रही है, यहाँ पर, मैं आपको कोई रोब टुब नहीं करूँगा, बट ज्यादा तर क्या होता हूँ, कही सारे मुस्लिम्स में इसमें इंवाल हैं, तो मैं उनसे यही करना चाहूँगा, अगर आप इस प्रोजक्त में निवेश क करने से पीछे हट रहे हैं, तो आप एक पर सुचके देखें, जैसे के आप हमारी बैंकिंग वगर भी हम पैसे रखते हैं, हमारा इंट्रेस्ट वगर आता है हर साल में एक बार, तो आप निकाल को किसी को सदखा दे दीजे, गरीब को दे दीजे, तो ना उसके लिए आपक परसनल पॉइंट व्यू है, वो चाहत हो इसमें आप इंट्रेस्ट ले सकते हो, या फिर पांच वर्षों के बाद निवेश, निवेश एक प्रोजेक्ट छोड़ सकता है, और धन के ओपियोग पर अपना निवेश और ब्याज वापस ले सकता है, और यहां पर एक और आप अगर आप पांच साल के बाद, जैसे कि जो है त्री टू फाइव यह सो जो आपको कैपिटल लमाट होगा, अगर आपको लगता है कि पांच साल के बाद नहीं, मुझे इस प्रोजेक्ट से बाहर आना है, कि मुझे फाइदा नहीं उठाना है लॉंग टर्म के लिए, तो आ इसमें आपको गुना है नहीं, आपको उसमें सवाब मिलेगा, तो निवेशक के पास जीवन भर प्रोफिट के पेमेट का अधिकार है, साथ ही यह निवेशित राशी की उपियोग के लिए प्याज भी है, यहाँ पे भी फिर वो ही इंटरेस्ट वाली बात आ रही है, और स परसेंटेज आपको मिलेगा, लेकिन यह डिपेंड करता है कि आपने वन टाइम पेमेंट किया है या फिर इंस्टॉल्मेंट पेमेंट किया है आपने, और इंटरेस्ट का तो बाकि आपका पॉसल पॉइंट अप्यू है, निवेशक को किये गए निवेश की राशी के सर, प्रॉफिट प्रॉफिट होगा, यह मैं आपको बार-बार दोरा रहा हूँ, यह बहुत ध्यान से सुनने और देखने वाली चीज है, कि वन टाइम पेमेंट और इंस्टॉल्मेंट पेमेंट के हिसाब से ही आपको प्रॉफिट दिया जाएगा, जब तक निवेश प्र कहने का मालब जो कंपनी माहियर अथर्डी होगी, उनके पास होगी, जैकर आप प्रॉफिट छोड़के चले जाते हो, तो आपके पास सारी चीज़ें वह आपको वापस दे दी जाएगे, और यह निवेश की शर्ते क्या-क्या है, उसकी कंडिशन क्या-क्या है, वह भी जा करके आप यह पेपर अपने पास रख सकते हो, यही आपका एक हिसाब से प्रूफ है कि हाँ, इस कंपनी में मैंने इतना इंवेश किया है, उसके हिसाब से मुझे एतना परसेंटेज प्रॉफिट आना है करके, बैंक ट्रांसेक्शन के साथ साथ पेमिंट सिस्टम का उप्य निवेश कर सकते हैं, तो बाजर क्या ओफर करता है, इसके बारे में भी जान लेते हैं, आज दुनिया में कई अलग अलग किसम के प्रॉजेक्ट और इंडस्ट्री मौजूद हैं, जिसमें लोग पॉब्लिक उसमें इंवेश करती हैं, निवेश करती हैं, तो उनको एक सर् तरीके से प्रॉफिट गेन करके दिया जाता है, तो चलिए उसके बारे में थोड़ा जांकरी हासल कर लेते हैं, बैंक डेपोसिट में आपको आट से नौ प्रतिश्यत तक आपको वार्शिक रिटान इंडस्मेंट दिया जाता है, और उसके बाद पोशन जो है, अगर आप existing client और फिर partner हो, customer हो, इसमें units की strength technology के use का ये वाले project में, SWC के जरीए से, Skyworld Community के जरीए से, तो आपको पता होगा कि पोशन क्या है, नहीं है, तो आप इसमें हिस्सा लेकर आप इसको जान सकते हैं, उसमें जो है profit, जो है, जो company profit कमाए, उसमें 10-12% आपको हर साल में दिया जा मिलेगा, या फिर interest मिलेगा, मुझे नहीं पता क्या मैं बैंकिंग से बिलॉंग नहीं करता हूँ, और मुद्रा, currency में, currency में क्या होता है, 0.2 से लेकर 0.4 तक आपको मुनाफ़ा मिल सकता है, ये भी शायद फिर से banking में आता है, और उसके बाद gold जो है, सोना ये तो आपको पता है, ये आप खरीद कर रखने से उसमें आपको कम से कम जो वैल्यू बढ़ती है, उसके इसाब से आट से लेकर 10% तक हर साल आपको profit मिलेगा, और silver में जो है 15 से लेकर 17% तक आपको हर साल में इसमें profit मिलेगा, real estate में जो है 15 से लेकर breeze प्रतिशत के आपको इसमें करते हैं, उसमें आता ही है, ये थोड़ा सा एक real estate की related ही इंडस्ट्री है, जिसमें 18 से लेकर 20% तक आपको साल आना मुनाफ़ा मिल सकता है, और यहां भी जो क्राउड लेंडिंग या फिर क्राउड फंडिंग जो हो सकते हैं, जो काम हम करते हैं, क्राउड से फंड उठाके मुनाफ़ा आपको मिलने की पूरी-पूरी संभावनों होती है, यूटेरा क्या ओफर करता है, दूसरे इंडस्ट्रीस के मुकाबले में वो तोड़ा सा जान लेते हैं, हम जो है, यूटेरा, ये 17.9% से लेकर 46.8% तक वार्षिक आपको मुनाफ़ा देने का हम लोग वदा कर रहे हैं, निवेश शकों की एक्सपेक्टेड रिटन जो है, यह है, अप्टिमिस्टिक फोर्कास्ट है, कहने का मतलब जो हम लोग ने मार्केट रिसेर्च किया है, उसके हिसाब से 17.9% से लेकर 46.8% तक आपको मुनाफ़ा मिलने का चांस है इस प्रोजेक्ट में निवे उत्पादन में निवेश कर सकते हैं, मैंने कुछ शायद गलत भला होगा, तो मुझे परिक करेक्ट करके बना पड़ा हूँ, एक competitive और high quality वाले उत्पाद के साथ आप जुड़ सकते हैं, और उसके बाद अध्यायन किया गया बिक्री बाजा, जैसे कि मैंने कहा कि हम लोगो बहुत जारा इंदप्ट डिटे में मैं नहीं जाओंगा, तो ये सारी चीज़ें इसमें involved हैं, और उसके बाद ये जो है, दीरगा कालिक ये है, scaling potential, ये जो है, बहुत लंबे समय तक चलने वाला product और project है, प्रोजेक्ट तो जल्दी काता हो जागा, लेकिन ये product market में मैं तो कर रहा हूं, क्या इसे फाइदा क्या होगा, मैं इसे कितने साल ये फिरिट तक में इसका फाइदा उठा सकता हूं, तो कहने का मतलब है, तो यहां जो कहने का मतलब है, payment की ये जो है आवरुति, ये प्रती तिमाह एक बार, हर quarter में एक बार, quarter उसे कहते हैं, जो तीन मैंने को अगर आप डिवाइट करोगे, तो तीन-तीन करके, चार बार, उसमें quarter आता है, तो हर quarter में एक बार, आपको profit देने का, हम लोगों ने plan किया है, profit का जो percentage जो है, वो है, fixed है, और घटता नहीं है, इसमें क्या है, कि for example, आपको एक confusion होगा, कि अगर मैं 1000 dollar invest करो, one time payment, अ 28% इसमें देने का वादा किया है, मुनाफ़ा, तो वो क्या होगा, अगर company ने profit नहीं कमाया, तो वो हमें क्या, अपना percentage घटा देगी, जी नहीं, जो percentage आपको वादा किया गया है, उसी के हिसाब से आपको profit दिया जाएगा, हर quarter में एक बार, लेकिन यहाप यह मत सुचना कि product नहीं हो, तो company कैसे देगी, जी नहीं, यह market बहुत अच्छी तरीक से study करको, यह study करने के बाद ही, आपको यह सारी चीज़ें detail में बताई गई है, यूटेरा Middle East Agro Industries के net profit का आपका प्रतिश्यत agreement में fixed है, जैसे कि मैंने कहा कि agreement जो है, वो paper है, और उसके बाद यह अपर यह वर्तित रहता है, जैसे कि, वो ups and downs नहीं होते है, बट हाँ हो सकता है, इसमें bio humus या फिर utera bio humus, फिर utera soil elixir के, आगर market में demand बढ़ेगी, prices बढ़ेंगे एक लिटर पे, तो वो सारी चीज़ों का जो profit आएगा, उसे हिसाब से आपको profit बढ़ सकता है, लेकिन घटेगा बि जो तक आपको return on investment आता रहेगा, profit आता रहेगा, तब तक ये घटेगा नहीं, हम लागत कम करके profit बढ़ाते हैं, कहते हैं, हमारे जो expenditures जो होते हैं, उसको कम से कम इससमाल करके, हम जादा से जादा profit देने की कोशिश कर रहे हैं, उत्पादन को optimization करने से, हम अपने निवेशक के अधिक return दिला सकते हैं, निवेशकों को अधिक return दिला सकते हैं, हमारे निवेशकों को जादा profit मुनाफ़ा दे सकते हैं, यदि operating cost कम हो जाती है, या एक लिटर यूटेरा soil elixir की बिक्री मुह लिए बढ़ जाती है, तो आपका personal मौदरिक लाब बढ़ सकता है, जैसे मैं ने कहा कि हमारा expenditure कम करने की वजए से और साथी साथ soil elixir का एक लिटर की अगर कीमत मार्केट में बढ़ जाती है, तो उससे भी मुनाफ़ा होगा, जो profit हमें आएगा, वो profit में भी आपका इससा बढ़ जाएगा, अधिक तम long term निवेश है, जैसे कि मैंने कहा कि कोई short term है, उत्पादन में सेवा जीवन पर कोई प्रतिबंद नहीं है, और plant equipment अपडेट प्रदान करता है, यह जो है, यह ऐसा product है, यह जो plant का अगर equipment अगर एक certain period के बाद लगता है, तो उसमें भी helpful हो जाएगे, और उसके बाद agreement को बढ़ाने की संभावना के साथ, भूमी की 50 व पर बन रहा है, UAE शार्जा में, United Arab Emirates में, जो की एक specific location है, जिसको रास अलखेमा, economic zone कहा जाता है, वहाँ पे जो है, पचास साल लों के लिए इसको lease पर लिया गया है, तो हो सकता है, पचास साल होने के बाद इसको और थोड़ा सागे बढ़ाएं, और सोचके देखें, पच की जिन्दगी को कितनी बहतर बना सकते हैं, सिर्फ आर्थिक समस्याओं से नहीं, बाकि अब देखें, environment भी कितना clean और neat हो सकता है, और उसके बाद एक अच्छा और बहतर वाता परण भी हम आने वाले पीडियों के लिए छोड़ कर जा सकते हैं, तो नए साल का जो bonus है, वो सर्वोक्तम शर्तों पर यूटेररा प्रोजेक्ट में निवेश कर सकते हैं, यहां पर यह जो रेड लाइन जो मार दिया है, अभी रिसेंटल एक प्रोमो चल रहा था, वो तो वो प्रोमो खतम हो गया, 31 जनवरी 2024 सकी था, तो अब हम उसके बारें बात नहीं करेंगा, आग प्रीमियम टूर में दो चीज़ें हैं, जहां पर यूटेरा का प्लाइंट बन रहा है, वहां पर दौरा करने का मौका मिलेगा, प्लाइंट बनने से पहले कि पहले कैसा था, उसके बाद कैसा था, आप एक प्रोमो आई-विट्नेस बन सकते हो, और साथि साथ जो अभी डॉलर पे आपको 1000 डॉलर कैश बैक मिलेगा यहां पर और कोई प्रीमियम टूर मौझूद नहीं है 200 डॉलर से लेकर नीचे दसार डॉलर पर 500 डॉलर कैश बैक मिलेगा तो कैश बैक किस तरीके से काम करता है यहां पर जान लिजा अगर आप मिनिममम 2000 डॉलर या फिर एक लाग डॉलर का यह लॉट या फिर पैकेज इस्यू करते हैं तो आपको जो है आपके मेन अकॉंट में जो है यह टेकनोलोजी पोर्शन का इस्यू करने पर खर्च किया जा सकता है यह नहीं होगा आपको यह कूपन का इसमें इंवल्मेंट बिल्कुल भी नहीं वह प्रोमो खतम हो गया लेकिन यह जो आपका कैश बैक जो है वह आपको इसके पर डिपेंड करेगा कि आपने किस तरीक रुपे या फिर 50 लाग रुपे का अगर आपने यूटर का पैकेज आपने लिया है या फिर इस्यू किया है तो आपको शार्जा के यूए में यूज का टेस्टिंग सेंटर और प्रोडक्शन साइट की यात्रा के साथ गिफ्ट के रूप में एक प्रीमियम टूर प्राप कर सकते हैं आप तो गिफ्ट और प्रोमोशन ऑफस की नंबर सीमित है जैसे कि मैंने बताया कि यह जो प्रीमियम टूर के साथ साथ आपका जो सेकेंड रौन में जो अभी जो मिल रहा है जो परसेंटेज ऑफ रिटन ऑन इन्वेस्मेंट यह भी एक लिमिटेड है तर्ड र निवेश स्तेतियों का लाब उठाने के लिए जल्दी करें और 2023 के अंत तक कहने का मतलब यह उस ताइम पे शुरू आता 2023 के डिसंबर में वगरा में शुरू आता तो 20 प्रीमियर टूर की ड्राइंग में भाग लें यह एक लिमिटेड मौका है टूर जो है वह एक लिमिट करना में निवेश करें और कंपनी के नेट प्रॉफिट का 55 प्रतिशत का मुनाफ़ा आप राप्त कर सकते हैं यह जो है बीस प्रीमियर टूर की जो है वह सिर्फ गिंती है उतने टूर्स के बाद यह प्रमोशन खताम हो जाएगा और उसके बाद जो है जैसके सेकेंड रॉ होता है और आप इंस्ट्रॉल्मेंट या फिर ओपर निवेश होता है यह मैं आपको बार बार इसले दोरा यह बहुत ज्यादा समझने की जरूरत है वरना क्या होता ना आपने ले लिया फिर बात ने दिक्कत आएंगी कि मैंने यह लेना था वो लेना था करके इसलिए सारी कन्फिजन को दूर करने के लिए मैं बहुत ज़्यादा इंडेफ्ट डेटेल में आपको बता रहा हूँ तो यह फीड़ा फीड़ाइक इस वरी इंपोर्टन तो आपका फीड़ाइक जो है वह हमारे लिए बहुत ज़्यादा मात को पूर्ण रखता है क्योंकि हमारा या फ पीकर अच्छे तरी से समझा पा रहा हूं बहुत सारी सवल जवाब होंगे इसमें पांसे आपको ज्यादा-ज्यादा दस मिनिट लगेगा या फिर मैक्सिमम उसमें पांसे दस सबको सवाल उसमें होंगे आप जवाब देखे आप एक सर्प्राइस गिफ्ट भी हासिल कर सक आपको सिर्फ एक बार मिलेका बार बार फिल करने ते आपको बार और वो जिफ्ट नहीं मिलेका एक ही बार उसमें एकश्क्लूजियो आक्सेस आपको मिल सकता है तो यहां पे एक ही बार और आ जानकरी हासिल कर सकते हैं या फिर आप हमें सोचल मीडिया के जर्issen भी हमारे जुड़ सकते हैं और उसको आर्थिक सुरक्षा देते हैं हम तो सिर्फ एक सहीयोग देते हैं अपना योगदान देते हैं कि ताकि सबकी अपनी जिंदगी बैतर बन सके और आने वाली पीडियों की भी जिंदगी बैतर बन सके इन्वेस्ट इन हाई डिमैंड इको फ्रेंडली प्रोड़क्शन टेक्नोलोजी भी थे हाई परसंडर प्रोफिट यह जो है उसमें आप अपना सहीयोग और योगदान दे और साती साथ जादा जादा मुनाफ़ा कमाने का बरपूर फाइदा उठाएं यह हैं मेरी मेंटर और मेरी टॉप एक्सपर्ट और इंडिया की क्यूरेटर और रेस्पॉंसिबल परसं है और यह मेरी मेंटर भी है मेरी अप्लाइन मैनेजर भी है मिस कैट जेकब्स और जैसे के आप लोग तो मुझे जानते ही हैं जो लोग मुझे बहुत दिनों से देख रहे हैं मेरा नाम है स इंडिया और हिंडिया और हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट करता हूँ तो आप बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों ने अपना कीम्ती वक्त दिया जाने से पहले मैं और फोड़े से आपको जानकर ही देदू अगर आप इंडिया के एक मेल आइडिया है और आप लोकल सारी जानकरी अफिल कर सकते हैं या फिर आप यहां पर फेस्बुक का एक पेज है इंडिया के नाम से वहां पर भी आप हम से जुड़ सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद शुबरात्री शब्बा खैर गुट नाइट एंड थैंक यू वेरी मच